हेलो गाइज, वेलकम टू एलफुरियस लाइफ, उमीद करती हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे, खुश होंगे हेलो गाइज, आज के वीडियो में मैं आपके साच श्रिया करने वाली हूँ एक cotton की सूट की unboxing and review वीडियो जो की बहुत ही affordable rain में है और इसको मैंने order किया था, मीशो से ये मुझे received हो गया है, तो आईए देखते हैं कैसा और किस condition में received हुआ है और अगर बात करते हैं प्राइस की तो ये साड़े 500 से 560 रुपय तक आई दिंग 540 रुपय में मिल गया था, क्योंकि मीशो पे प्राइस थोड़ा बहुत कभी कभी उपा नीचे होते रहते हैं प्रोड़क्ट कोड जो है वह डिस्किप्शन बॉक्स में मैं प्रोवाइट कर दूंगी तो आप वहां से चेक कर सकते हैं और इस सूट पर आप अपने थोड़े बहुत पैसे बचाना चाहते हैं तो डिस्किप्शन बॉक्स में दिए गए डाउनलोड लिंक से आप मीशो क पैकेजिंग थी और इसके साथ जो टैसल सोब बटन थे वह आपको अलग से रखे हुए मिले थे टके हुए नहीं मिले तो जब आप इस सूट को टेलर भाया क्या देंगे स्टिच करवाने के लिए तो वहां पर उनसे बोल के इसको टकवा सकते हैं पता नहीं इन्होंने क्य और मतलब स्टिच करके नहीं दिया हुआ था यह पूरा सूट जो है वह अनस्टिच फॉर्म में ड्रेस मटीरियल है यानि सूट का कपड़ा है तो आप अपने साइस के अकॉर्डिंग इसको आराम से स्टिच करा सकते हैं बटन की क्वालेटी वगरा अच्छी थी टैसल बह बहुत गर्मी पाड़ ही इसलिए कॉटन का सूट लेना तो बनता है और यह जो सूट है इस पर रेशम का वर्क किया हुआ है सैटन के रीबन का काम है और जो मोती आप देख रहे हैं वह बहुत ही खुबसूरती से लगे हुए और बहुत अच्छे से बैक साइट से लगे आप पास से देख सकते हैं और आपने मुझे बहुत अच्छे से सपोर्ट किया मेरे पहले वीडियो को बहुत सारा प्यार दिया तो उसके लिए थैंक यूँ और अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो आप जरूर से जरूर जाते जाते कमेंट सेक्शन में अपनी र गोल्डन कलर के जो दिख रहे हैं वो छोटे वाले नग हैं बहुत अच्छे से उसमें चिपके हुए थे मैंने निकालने की कोशिश की तो इतनी असानी से निकल नहीं रहे थे इसके जंपर का जो बैक साइड है वो टोटली प्लेन है और उस पर कोई भी इंब्रोड़ी लेखते हुए ओवराल सूट में पूरी ही जान डाल देता है यह क्रीम कलर के बेस का दुपट्टा है इस पर मैरून कलर के फ्लांस की इंब्रोड़ी कर रखी पूरा दुपट्टा नेट के फॉर्म में है और कुछ इस तरीके से आपको चारो साइट पे लेस का वर्क मिल ज ही है थोड़ा सा मीडियोकर फॉर्म में है और पूरी इंब्रोड़ी आप देख पा रहे होंगे क्रीम कलर के दुपट्टे पर कितनी खील के आ रही और जो वहां पर पिक मैंचन थी वह आपको साइड में इधा उदार दिख रही होगी या दिख चुकी होगी पहले तो उस परता है हलाकि इसमें अस्तर वाला सूट नहीं है तो जादा बहतर है क्योंकि गर्मियों में अगर हम अस्तर वाले सूट पहनते तो बहुत जादा गर्मी लगती तो मैं इसे रेट करूंगी फॉर पॉइंट इस वीडियो के इस प्रोड़क्त के रिगार्डिंग कोश्चन तो आप इस कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं जल से जल रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे ओवर वीडियो और सूट कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बता के ही जाईएगा बिना बताएं नहीं इस उमीद के साथ वीडियो को एंड करती हूँ कि हम सभी लोग अपनी जिन्दगी में खुश रहें और कुछ बहतर कर पाएं